सो हेलो दोस्त, स्वागत है आप सभी का आज की इस नई वीडियो में। एंड आज हम बात करने वाले हैं rupee box loan app के बारे में। इस ऐप को आप कैसे यूज करेंगे, कैसे यहाँ से आप लोन के लिए अपना अप्रूवल पाएंगे, कितना लोन मिलेगा, कितना इंटरेस्ट देना पड़ेगा, क्या ये एप्लीकेशन रियल है या फिर फेक, सारी जानकारियाँ देंगे आज की इस वीडियो में। तो चलिए सबसे पहले हम इस ऐप को इंस्टॉल करते हैं। और भाई लोग, जब तक ये ऐप इंस्टॉल हो रहा है तब तक आपको एक छोटा सा काम करना है। नीचे जो अभी आपको सब्सक्राइब का बटन दिखाई दे रहा है, जी हाँ भाई लोग, सब्सक्राइब के बटन को दबाकर चैनल को सब्सक्राइब कर देना है। एंड साथ ही में ऐसे और भी हम आपके लिए नॉलेजेबल वीडियोज लाएंगे, तो चैनल को सब्सक्राइब करें और साथ ही में बेल आइकन को भी आप प्रेस कर दें। तो यहाँ पर चलिए हम आते हैं वापस से टॉपिक की ओर। तो यहाँ पर ये एप्लीकेशन इंस्टॉल हो चुका है, तो हम इसे ओपन करेंगे। ऐप को ओपन करते ही सबसे पहले इस एप्लीकेशन की प्राइवेसी एंड पॉलिसी आती है, जिसको पढ़ते हुए बॉक्स को टिक करना है और यहाँ एग्री के बटन पर आपको क्लिक करना है। ये एप्लीकेशन जिस जिस आपके फाइल्स और storage, SMS, phone number, जिस भी चीज़ की परमिशन मांगेगी वो सारी चीज़ें यहाँ पर लिखी हुई है और आपके परमिशन को क्या करेगी सारी डिटेल्स लिखी हुई है। पढ़कर आप इसे बॉक्स को टिक कीजिएगा, एग्री पर क्लिक कर दीजिएगा। उसके बाद ये आपके SMS, phone number, contact list, ये सब चीज़ें भी लेगी और इसकी जो जो भी चीज़ें करेगी वो सारी चीज़ें यहाँ पर लिखी हुई है, तो आप इसे ज़रूर रीड करें। बॉक्स को टिक करें, एक्सेप्ट पर आपको क्लिक करना। यहाँ पर जैसे ही ये एप्लीकेशन के हम सारे term and condition, privacy policy को पढ़ते हुए एग्री कर लेते हैं तो हमारे सामने कुछ ऐसा इंटरफेस आता है। अब यहाँ पर आपको मैक्सिमम पचास हज़ार तक लोन मिल सकता है, जहाँ पर आपका रोज़ाना का इंटरेस्ट zero point zero five percent लगने वाला है। इसी के साथ अगर आप 120 डेज के लिए यहाँ पर लेते हैं लोन, और यहाँ पर इसका जो टेनेजर होता है, टर्म होता है, वो 120 डेज का ही मिलता है। तो अगर आप यहाँ से लोन लेते हैं तो आपको टोटल इंटरेस्ट 18.25% लगने वाले हैं। तो अब आप यहाँ से कैलकुलेट कर सकते हैं कि आप अगर दस हज़ार रुपये लेते हैं, बीस हज़ार रुपये के लोन के लिए अप्लाई करते हैं, तो आपको जब आपका टाइम पूरा होगा तो आपको रीपेमेंट कितना करना पड़ेगा। अब यहाँ पर हम आपको बताते हैं कि यहाँ पर लोन लेने के लिए सबसे पहले करना क्या है। अप्लाई का जो बटन दिखाई दे रहा है इस पर क्लिक करना है। क्लिक करते ही सबसे पहले यहाँ पर आपको अपना मोबाइल नंबर डालकर अपना अकाउंट क्रिएट कर लेना है। जैसे ही यहाँ पर आपका अकाउंट क्रिएट हो जाता है, आप रीडायरेक्ट हो जाएंगे वापस से मेन डैशबोर्ड पर, तो आपको वापस से अप्लाई पर क्लिक करना है। अब यहाँ पर आपका एक सेल्फी फ़ोटो लिया जाएगा। उसके बाद यहाँ पर आपका आधार कार्ड का फ्रंट पेज का फ़ोटो, फिर बैक साइड का फ़ोटो और पैन कार्ड का फ्रंट फ़ोटो, ये सारी डिटेल्स आपसे ली जाएगी। उसके बाद सबमिट करना है। सेकेंड स्टेप में आपको बैंक डिटेल्स और अपना पर्सनल डिटेल्स, एड्रेस, ये सब चीज़ें फिल करने हैं। थर्ड स्टेप में आपका सिग्नेचर होता है और आप कितना लोन लेना चाहते हैं, इंटरेस्ट कितना लगने वाला है, ये सारी चीज़ें फिक्स होती है। उसके बाद आपको चौथे स्टेप में ये सारी काम विद इन फाइव मिनट के अंदर हो जाएगी अगर आपका सारा डॉक्यूमेंट्स रेडी रहेगा तो। और उसके बाद आपका लोन सक्सेसफुली आपके बैंक अकाउंट में डाल दिया जाता है। अब भाई लोग, अब हम इसी के साथ आपको ये भी बता दें, यहाँ पर जो भी आप लोन लेंगे, लोन का ही स्टोरी यहाँ पर आपको देखने को मिल जाएगा कि आपने कितना लोन लिया है और यहाँ पर लोन का ड्यू डेट कितना है, कितना आपको रिपेमेंट करना पड़ेगा, सारा डिटेल्स यहाँ पर आपको देखने को मिल जाएगा। इसी के साथ मैं आपको ये भी बता दूं भाई लोग, यहाँ पर अगर आप लोन ले रहे हैं, इतने सारे आप डिटेल्स दे रहे हैं इस एप्लीकेशन में, तो इन सब चीज़ों को आप अपने जिम्मेदारी पर लीजिएगा। जिम्मेदारी पर आप यहाँ पर लोन के लिए अप्लाई कीजिएगा, क्योंकि आपके डिटेल्स डॉक्यूमेंट्स के साथ मिसयूज भी हो सकता है और बहुत सारे लोगों के साथ फ्रॉड भी हो रहा है। तो सो मेरा कहना है कि आप थोड़ा बच के सतर्क रहें और अगर आपको छोटा मोटा लोन चाहिए तो आप अपने नियर बाई बैंक में विजिट कर सकते हैं, फ्रेंड्स रिलेटिव रिलेशन वाले में विजिट कर सकते हैं। बट मेरा सुजेशन रहेगा कि आप अगर आप इस एप्लीकेशन या अदर एप्लीकेशन से लोन ले रहे हैं ऑनलाइन तो आप थोड़ा सतर्क रहिएगा और आप अपनी जिम्मेदारी पर लोन लीजिएगा। किसी के कहने या किसी का वीडियो देखकर या फिर मेरा ही वीडियो देखकर आप लोन के लिए अप्लाई मत कर दीजिएगा, क्योंकि आपके डिटेल्स के साथ मिसयूज होगा तो आप उसमें फंस भी सकते हैं। I hope कि आपको इस वीडियो में मैंने आपका सारा डाउट्स क्लियर कर दिया और अभी कोई डाउट्स रहा होगा तो आप हमें कमेंट कर सकते हैं। बाकी मैं मिलता हूं आपसे आने वाली अगली वीडियो में। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।